Hello guys, welcome to Scholar Elite. Scholar Elite channel में आप सबका स्वागत है। मैं हूं अनुराग पांडे। जो भी लोग इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, अगर वो सब्सक्राइबर नहीं है Scholar Elite के, तो उन्हें मैं कहना चाहूँगा कि आप सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, ताकि आपको लेटेस्ट आने वाले वीडियो सही समय पर मिलते रहें। अगर आपको ये वीडियो सीरीज़ अच्छी लग रही है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपको कोई वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और Share कीजिए अपने दोस्तों के साथ। इसके पहले वीडियो में हमने देखा था डिग्री को, डिग्री के से जुड़े हुए बहुत सारे रूल्स को हमने देखा था। डिग्री हमारा जो टॉपिक है वो एडजेक्टिव का ही एक टॉपिक है, क्योंकि डिग्री जो है वो एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी का है टॉपिक, जहाँ पर आप कंपेयर करते हैं चीज़ों को। तो पिछले वीडियो में हमने देखे थे बहुत सारे रूल्स, उसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हैं, देखते हैं आज फिर बहुत सारे रूल्स उस डिग्री से जुड़े हुए। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारा ये वीडियो डिग्री पर। देखिए, अब कुछ ऐसे शब्द हैं, जैसे कि बात करें प्रेफर, प्रेफरेबल एंड एल्डर, ये ऐसे शब्द हैं जो कि कंपैरिजन होने पर प्रीपोजिशन टू लेते हैं, ना कि then. देखा था हमने पहले कि कंपैरिजन के लिए आप करते हैं यूज़ दा का, पर ये इन शब्दों के साथ आप यूज़ करते हैं टू का। जैसे कि कोई एग्जांपल अगर लिखा हुआ है I prefer Mumbai than Delhi for the next tour, तो यहाँ पर जो आपने मुंबई और दिल्ली के बीच में ये जो then लगाया है, अब ये प्रेफर लगाने की वजह से हो गया है गलत। यहाँ पर आएगा I prefer Mumbai to Delhi for the next tour, वो होता आपका सही। बात करें अगर comparison is made in the same cases, देखिए केसेस का मैंने वीडियो बनाया था जहां मैंने आपको ये रूल बहुत अच्छे से बताया था, उसी रूल का कुछ और यूज़ होगा, इसलिए हम इस रूल्स को दोबारा देख रहे हैं। तो देखिए, a subjective case is compare to subjective case. Subjective case हमेशा सब्जेक्टिव केस से कंपेयर होता है। जैसे अगर बोलें he is taller than me, तो ही है आपका सब्जेक्टिव केस और मी है आपका ऑब्जेक्टिव, तो यहाँ पर ये है गलत, he is taller than I होता आपका सही, ये है आपका गलत, क्योंकि आई होता है सब्जेक्टिव केस फर्स्ट पर्सन के लिए। देखते हैं next, a possessive case is compare to the possessive form. देखिए पॉजेसिव केस को भी आप केवल पॉजेसिव केस से ही कंपेयर करते हैं। My car is better than you अगर लिखा है तो वो है गलत, क्योंकि माय है यहाँ पर वो है पॉजेसिव केस और यहाँ पर यू जो है वो है आपका सब्जेक्टिव या ऑब्जेक्टिव, क्योंकि यू, यू के लिए दोनों ही सेम होते हैं, पर आपको यहाँ पर यूज़ करना है पॉजिटिव केस का, तो यहाँ पर यूज़ होगा योर्स का। योर्स का यूज़ इसीलिए होगा क्योंकि नाउन जो देखिए आप, कार जो है वो आपने पहले ही यूज़ कर ली है। अगर कार जो आपने बाद में यूज़ की होती तब वहाँ पर आप योर बस लगाते, योर्स नहीं लगाते। जैसे कि इसका सही होगा my car is better than yours, या फिर अगर आपको योर का यूज़ करके सही बनाना होता तो वो होता my car is better than your car, तब वो होता आपका बिल्कुल सही। I hope आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं objective case is compare to the objective case. ये रूल, ये तीनों रूल हमने देखे थे पिछले हमारे केसेस के वीडियोस में। ऑब्जेक्टिव केस को आप कंपेयर करते हैं ऑब्जेक्टिव केस से। My mother loves him more than I. देखिए इस केस से रिलेटेड हमने एक क्वेश्चन देखा था जहां हमने दोनों केसेस को कंपेयर किया था। आज के हम इस वीडियो में केवल एक ही केस को कंसीडर कर रहे हैं। देखिए my mother जो है, मदर यहाँ पर है सब्जेक्टिव और लव्स हिम, हिम है आपका ऑब्जेक्टिव, और यहाँ पर then है जो वो है आपका प्रीपोजिशन, और प्रीपोजिशन के बाद आपका आना चाहिए एक ऑब्जेक्टिव केस। तो आई यहाँ ना होकर होगा मी, मी होगा वो होगा ऑब्जेक्टिव केस आपका, और फिर ये जो सब्जेक्ट है इन दोनों ऑब्जेक्ट पे करेगा अपना वर्क परफॉर्म। तो एक्शन जो परफॉर्म होता है वो होता है हमेशा ऑब्जेक्ट पर, ठीक है, मोर देन मी। तो जो मदर ही है वो माय मदर लव्स हिम भी होगा और फिर माय मदर लव्स मी होगा, और उन दोनों केसेस को आप करेंगे कंपेयर, तो वो हो जाएगा my mother loves him more than me, ठीक है, ये होगा आपका सही। अब देखते हैं नेक्स्ट रूल हमारा, comparative form ending with O R then subjective case is compare to objective case. देखिए अगर कंपैरेटिव फॉर्म जो है आपका वो ओ आर से एंड हो रहा है तब आपको सब्जेक्टिव केस को कंपेयर करना है ऑब्जेक्टिव केस से, ये आप ध्यान रखिएगा। जैसे कि अगर लिखा हुआ है he is senior to I, अब सीनियर देखिए एंड हो रहा है ओ आर से, तो यहाँ पर जो आपको सब्जेक्टिव केस है जो कि आपका है ही, इसको आपको अब कंपेयर करना पड़ेगा ऑब्जेक्टिव केस से, पर आई है जो यहाँ पर है सब्जेक्टिव केस, तो यहाँ पर यह है गलत, सीनियर टू मी होता क्योंकि आपको अब ऑब्जेक्टिव केस से कंपेयर करना है तो मी है आपका सही, तो he is senior to me होता आपका सही, ये है आपका गलत। अब बात करें अगर नेक्स्ट रूल की, if subjective case is compare to the subjective but subjective is third person then extra verb is added. देखिए अगर आपको सब्जेक्टिव केस आप कंपेयर करते हैं सब्जेक्टिव केस से, पर जो दूसरा सब्जेक्टिव केस जिससे आप कर रहे हैं कंपेयर वो है आपका थर्ड पर्सन ही शी, तब जो है आपको एक एक्स्ट्रा वर्ब ऐड करनी पड़ती है।
तब हम बात करते हैं, तब ये जो then आप यूज़ करते हैं ना, वो then आपका प्रीपोजिशन नहीं रह जाता, वो ऐसा यूज़ होता है कंजंक्शन। जैसे कि अगर बात करें I am taller than he, तो ही के बाद आपको एक्स्ट्रा वर्ब ऐड करनी पड़ेगी, वो होगी he is. और अब इस केस में जो है then अब प्रीपोजिशन जैसा वर्क नहीं करेगा, अब वो वर्क करेगा कंजंक्शन के जैसा। I hope आपको डिफरेंस आ रहा होगा समझ में, क्योंकि प्रीपोजिशन के बाद हमेशा आप यूज़ करते हैं ऑब्जेक्टिव केस का, यहाँ ही नहीं है ऑब्जेक्टिव केस, यहाँ है ही सब्जेक्टिव केस, तो अब then जो है वो वर्क कर रहा है एज ए कंजंक्शन। बात करते हैं अब नेक्स्ट रूल की, the repetition of noun is avoided in comparison, it is avoided using that of और those of. देखिए कंपैरिजन, रिपीटिशन ऑफ नाउन हमेशा आप अवॉइड करते हैं जब आप करते हैं कंपेयर दो नाउन्स को, और इसको आप रिपीटिशन को आप अवॉइड करते हैं that of या फिर those of का यूज़ करके। जैसे कि अगर बात करें कोई सेंटेंस लिखा हुआ है the culture of India is better than the culture of America. अब देखिए कल्चर जो है वो है आपका नाउन, और वो नाउन आपका कंपेयर कर रहे हैं आप फिर से कल्चर से, तो ये जो नाउन है वो हो रहा है आपका रिपीट, और आपको रिपीट नहीं करना है नाउन का, तो ये सेंटेंस है आपका गलत है। इसको आप सही वे में ऐसा बोल सकते हैं, the culture of India is better than that of America. ठीक है, इस कल्चर की जगह पर आप बोलेंगे that of, than that of America, वो होता आपका सही। नेक्स्ट एग्जाम्पल की अगर बात करें, these mangoes are better than the mangoes of Indore. तो यहाँ पर फिर से मैंगोज़ है आपका नाउन, जो कि आप इसको कंपेयर कर रहे हैं, हो रहा है रिपीट, रिपीट नहीं करना है आपको, तो यहाँ पर फिर से आप यूज़ करेंगे दोज का, आप बोलेंगे these mangoes are better than those of Indore. ठीक है, I hope आपको समझ में आ गया होगा। दैट हमने इसलिए यूज़ किया था, कल्चर है आपका काउंटेबल नहीं है, वो मैंगोज़ है यहाँ आपका प्लूरल, इसीलिए हम यूज़ कर रहे हैं दोज का। I hope आपको डिफरेंस आ रहा होगा समझ में। बात करते हैं नेक्स्ट, कंपैरेटिवली रिलेटिवली के साथ आप यूज़ करते हैं पॉजिटिव डिग्री का। Than is used after positive degree, फिर इसके बाद आप लगा सकते हैं then का। ठीक है, ये रूल है आपका इंपॉर्टेंट। फिर है एनी नंबर और टाइम अगर आपका दिया हुआ है तब वहाँ पर आप यूज़ करते हैं पॉजिटिव डिग्री का। ठीक है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रूल।
देखिए अगर जैसे कोई एग्जांपल लिखा हुआ है my problem is four time bigger than yours, तो हमने देखा फोर है आपका वो टाइम एनी नंबर, फिर टाइम आपने यूज़ किया है, तो यहाँ पर आपको यूज़ करना था पॉजिटिव डिग्री का, बिगर आपकी कंपैरेटिव है तो आपको यहाँ पर यूज़ करना था बिग का। My problem is four time big than yours, वो होता आपका सही, ये है आपका गलत। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट रूल की। If we talk about one person we use positive degree to show the quality. केवल अगर एक पर्सन की बात करते हैं तो हम उसकी क्वालिटी को शो करने के लिए हमेशा यूज़ करते हैं पॉजिटिव डिग्री का, ना कि कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री का। तो अगर हम बोलें Ram is a smarter boy, तो Ram is a smarter boy कहना है गलत, क्योंकि स्मार्टर आप यूज़ नहीं करेंगे, आप यूज़ करेंगे पॉजिटिव डिग्री, आप यूज़ करेंगे smart. Ram is a smart boy है आपका सही, ये सेंटेंस है आपका गलत। अब when we talk about two person और thing we use comparative form to show quality. जब हम दो लोगों की बात करते हैं तो उनके बीच में कंपैरिजन के लिए हम यूज़ करते हैं कंपैरेटिव डिग्री का। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, of the two students Ram is smart. अब ऑफ द टू दो लोगों से कंपेयर कर रहे हैं राम को, तो आपको यूज़ करना था कंपैरेटिव डिग्री का, यहाँ ये है पॉजिटिव डिग्री तो है गलत। Of these two students Ram is smarter होता आपका सही। देखिए ऑफ, ऑफ द टू ये सब जो हैं ऑफ द से स्टार्ट होने वाले सेंटेंस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस है, अभी इन्हीं स्ट्रक्चर से आते हैं आपके क्वेश्चन। और इन केसेस में जो है सेंटेंस आपको प्रीपोजिशन लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। देखिए आप देख सकते हैं देन का यूज़ हमने नहीं किया, कंपैरेटिव फॉर्म होने के बाद भी देखिए आप इसमें देन का यूज़ नहीं है। तो ये स्ट्रक्चर है काफ़ी इंपॉर्टेंट। अब बात करते हैं when we talk about more than two persons then we use superlative degree. अगर आप मोर देन टू पर्सन के साथ कंपेयर कर रहे हैं किसी चीज़ का तो वो फिर वहाँ पर आपको सुपरलेटिव डिग्री का करना पड़ेगा यूज़। जैसे कि बात करें सेंटेंस की, of the ten students present there Raju is intelligent. Intelligent देखिए वर्ड है वो डबल सिलेबल का है, मैंने पिछले वीडियो में बताया था सिलेबल के हिसाब से आप कैसे देखते हैं। इंटेलिजेंट है टू सिलेबल वाला, तो इसके लिए आपको मोर और मोस्ट का यूज़ करना पड़ेगा। तो इंटेलिजेंट के लिए जो सुपरलेटिव फॉर्म होगा वो होगा most intelligent. Of the ten students present there Raju is most intelligent होता आपका सही, ये है आपका गलत। अब इस केस में आपको द लगाने की ज़रूरत नहीं है। देखिए मैंने बताया जब भी ऑफ द से स्टार्ट होता है कोई स्ट्रक्चर तो ना आपको कंपैरेटिव के लिए देन लगाना है, ना आपको सुपरलेटिव के लिए यूज़ करना है द का। बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है ये, जनरली अभी इसी स्ट्रक्चर से आ रहे हैं क्वेश्चन एग्जाम में।
बात करते हैं नेक्स्ट रूल की। To show improvement in a one's condition, comparative form comes with any preposition. किसी भी प्रीपोजिशन का आप यूज़ कर सकते हैं। अगर किसी की आपको इम्प्रूवमेंट बतानी है, किसी व्यक्ति की आपको अगर इम्प्रूवमेंट शो करनी है तो आपको यूज़ करना है कंपैरेटिव फॉर्म का, और then लगाने की आपको ज़रूरत नहीं है। जैसे अगर आप किसी को बोलते हैं you have become smarter these days, आजकल तुम बहुत स्मार्ट हो गए हो, तब आप वहाँ पर यूज़ करते हैं कंपैरेटिव डिग्री का, पर then लगाने की आपको वहाँ पर नहीं है ज़रूरत। You have become intelligent these days, देखिए अब हमने बताया किसी की इम्प्रूवमेंट के लिए आप यूज़ करते हैं कंपैरेटिव फॉर्म का। इंटेलिजेंट जो है यहाँ पर है वो पॉजिटिव फॉर्म, जो कि है गलत। आपको यूज़ करना था you have become more intelligent these days, वो होता आपका सही, ये है आपका गलत। बात करें अगर नेक्स्ट रूल की, to show continual improvement in one's condition comparative form comes in double structure without any preposition. देखिए ये अगर आप कंटिन्यूअल आप किसी चीज़ की इम्प्रूवमेंट की बात कर रहे हैं तब वहाँ पर आप यूज़ करते हैं कंपैरेटिव फॉर्म के डबल स्ट्रक्चर का। जैसे कि अगर आप बात करें एग्जाम्पल की, the train is going faster and faster, the situation is going worse and worse. तो ये है आपके सही, क्योंकि आप कंटिन्यूअल इम्प्रूवमेंट बता रहे हैं दो चीज़ों के बीच में और आप यूज़ कर रहे हैं कंपैरेटिव डिग्री का। तो ये दोनों ऐसे ही सेंटेंस है आपके बिल्कुल सही। अब बात करते हैं नेक्स्ट रूल की। पॉजिटिव डिग्री आपका आप लगाते हैं, फिर आप लगाते हैं टू, और ये कंपैरेटिव डिग्री का आप यूज़ करते हैं। ये भी है आपका इम्प्रूवमेंट को करता है शो। तो आप बताते हैं you are going smart to smarter. किसी पर्सन के बारे में अगर बात कर रहे हैं, उसकी इम्प्रूवमेंट के बात, बारे में बात कर रहे हैं, तो आप इस स्ट्रक्चर का भी यूज़ कर सकते हैं। You are going smart to smarter है आपका सही। और फिर आप बोलें you are going intelligent to intelligent, तो वह यहाँ पर ये होगा आपका गलत, क्योंकि फर्स्ट इंटेलिजेंट जो है वो तो है पॉजिटिव डिग्री, वो है सही, पर जो आप सेकेंड इंटेलिजेंट बोल रहे हैं वो होना चाहिए था आपका कंपैरेटिव डिग्री स्ट्रक्चर के हिसाब से, तो यहाँ होता more intelligent. You are going intelligent to more intelligent, ठीक है, ये है आपका सही। अब बात करें the situation is going bad to worse, situation जो है बुरी से बदतर होती जा रही है, तो बैड है आपका पॉजिटिव में और वोर्स है आपका कंपैरेटिव में, जो कि है आपका बिल्कुल सही।
बात करें नेक्स्ट रूल की। Same situation can be represented through comparative to plus superlative. इसके पहले हमने देखा पॉजिटिव टू प्लस कंपैरेटिव था, यहाँ पर comparative form plus to plus superlative है। ये जो स्ट्रक्चर है वो हम यूज़ कर रहे हैं किसी पर्सन की इम्प्रूवमेंट को बताने के लिए। आप किसी भी स्ट्रक्चर का यूज़ कर सकते हैं। देखिए आप एरर कैसे फाइंड आउट करेंगे, जैसे कंपैरेटिव टू कंपैरेटिव है तो एरर होगी, या फिर कंपैरेटिव टू पॉजिटिव है तो एरर होगी। आपको एरर उस वे में फाइंड आउट करनी है। देखते हैं इसका example. The situation has become worse to worst. Worse to worst ये आपका बैड के हैं, ये है आपका बैड का कंपैरेटिव फॉर्म और ये है आपका बैड के लिए सुपरलेटिव फॉर्म। तो स्ट्रक्चर हमारा है बिल्कुल सही, कंपैरेटिव टू प्लस सुपरलेटिव, तो ये सेंटेंस है आपका बिल्कुल सही। अब देखते हैं next rule. The reciprocal relationship get the with its both comparative structure. देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, हम अभी बहुत ज़्यादा आता है ये। देखते हैं example, the more he gets the more he demands. देखिए आप इसमें देखिए दोनों ही कंपैरिजन में आपका आया है द और दोनों ही जगह आपने यूज़ किया है कंपैरेटिव फॉर्म का, तो यहाँ पर ये है आपका बिल्कुल सही। The faster you run the quicker you reach, ये भी आपका है बिल्कुल सही। फास्टर है आपका कंपैरेटिव, क्विकर है आपका फिर से कंपैरेटिव और आपने यूज़ किया है द का दोनों ही के साथ, तो ये भी है आपका बिल्कुल सही। अब बात करते हैं हम हमारे नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रूल की। देखिए अगर आपका किसी सेंटेंस में केवल एक एडजेक्टिव हो, केवल एक एडजेक्टिव हो जो कि एंड हो रहा हो आर ई से, तो आपको उसके साथ मोर लगाने की ज़रूरत नहीं है। और अगर वो एडजेक्टिव ई एस टी से एंड हो रहा हो तो उसके साथ आपको मोस्ट लगाने की भी ज़रूरत नहीं है। इस चीज़ को आप एग्जाम्पल से समझ पाएंगे। देखिए जैसे हम बोलें Ram is more smarter than Shyam, अब स्मार्टर जो है वो ई आर से एंड हो रहा है यानी कि ये कंपैरेटिव फॉर्म में, और उसके पहले लगा हुआ है मोर, तो आपको ये मोर लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये मोर जो है वो सुपरफ्लुअस यूज़ है यहाँ पर, तो यहाँ पर ये है आपका गलत। राम इज, इसका सही सेंटेंस होगा Ram is smarter than Shyam होगा आपका सही, ये मोर आप यूज़ नहीं करेंगे। ऐसे ही अगर बात करें Ram is more intelligent than Shyam, तो यहाँ पर है आपका सही। क्यों? क्योंकि इंटेलिजेंट का जो होता है स्ट्रक्चर वो तो उसका तो कंपैरेटिव फॉर्म ही होता है ना, कि मोर इंटेलिजेंट होता है कंपैरेटिव फॉर्म, ठीक है।
तो यहाँ पर ये होगा सही क्योंकि आपने यहाँ पर एक्स्ट्रा मोर का यूज़ नहीं किया है, केवल एक कंपैरेटिव फॉर्म का यूज़ किया है और कंपेयर किया है then से। तो यहाँ पर ये है आपका सही। I hope आपको दोनों का डिफरेंस समझ में आ रहा होगा। यहाँ पर स्मार्ट के लिए स्मार्ट का सुपरलेटिव फॉर्म में हमें मोर की ज़रूरत नहीं पड़ती। स्मार्ट, स्मार्टर, स्मार्टेस्ट। पर इंटेलिजेंट का जो कंपैरेटिव फॉर्म होता है वो होता है इंटेलिजेंट, मोर इंटेलिजेंट और मोस्ट इंटेलिजेंट। तो यहाँ पर जो है मोर वो है आपका सही, पर यहाँ पर जो है मोर आपने लगाया वो है आपका सुपरफ्लुअस यूज़ है मोर का, मतलब कि ज़रूरत से ज़्यादा आप उसको यूज़ कर रहे हैं, पर यहाँ पर जो है उसको यूज़ करने की है ज़रूरत। तो ये सेंटेंस है आपका बिल्कुल सही। I hope आपको डिफरेंस आ रहा होगा समझ में। बात करते हैं when two qualities of one person और thing is compared then E R और मोर कैन कम टुगेदर। देखिए अगर एक ही पर्सन की दो क्वालिटीज़ की बात करें तब आपका अगर कोई एडजेक्टिव ई आर से भी एंड हो रहा हो तो भी आप उसके साथ लगा सकते हैं मोर। जैसे कि अगर एग्जांपल देखें, the room is wider than long, किसी कमरे की बात हो रही है जिसकी चौड़ाई जो है वो लंबाई से काफ़ी ज़्यादा है, मतलब कि चौड़ाई है आपकी एक क्वालिटी, लंबाई है दूसरी क्वालिटी, दोनों क्वालिटी को आप कर रहे हैं कंपेयर। वाइडर जो एंड हो रहा है वो हो रहा है ई आर से। हमने पिछले रूल में देखा कि आप जब भी ई आर से एंड होता है नहीं लगाते एक्स्ट्रा मोर, पर यहाँ पर एक ही चीज़ है रूम और उसकी दो क्वालिटी हैं तो आप लगाएंगे यहाँ मोर का। The room is more wider than long, ये होगा आपका बिल्कुल सही, ठीक है, मोर लगाने के बाद। I hope आपको ये दोनों रूल हो गए होंगे क्लियर। बात करते हैं कुछ स्ट्रक्चर्स जो कि आते हैं अक्सर एग्जाम में। एज एज अगर लगा हुआ है तो उसके बीच में हमेशा यूज़ करना है पॉजिटिव डिग्री, बहुत इंपॉर्टेंट रूल। जैसे कि अगर लिखा हुआ example Ram is as smarter as Shyam, तो वो हो गया गलत क्योंकि स्मार्टर है आपका कंपैरेटिव में जो कि है गलत, आपको यूज़ करना था पॉजिटिव जो कि होता है smart. Ram is as smart as Shyam होता आपका सही। अब बात करें एज, एज के पे में हम आप यूज़ करते हैं पॉजिटिव डिग्री का, हमने देखा अभी रूल, पर अगर लिखा हुआ है if not तो आप उसके बाद यूज़ करते हैं कंपैरेटिव फॉर्म का। जैसे कि अगर कोई सेंटेंस लिखा हुआ है Ram is as smart as Shyam, if not, अब स्मार्ट जो है वो है आपका गलत क्योंकि आप स्ट्रक्चर देख लिए तो है आपका कंपैरेटिव फॉर्म आना था, तो यहाँ पर if not smarter होता आपका सही। ठीक है, सेंटेंस के अगर मीनिंग की बात करें तो राम भले ही ज़्यादा स्मार्ट ना हो पर उतना स्मार्ट तो है जितना कि श्याम है। ये है सेंटेंस का मीनिंग, आपको मीनिंग से ज़्यादा अच्छे से होगा क्लियर। I hope आपको ये स्ट्रक्चर और ये रूल आ गया होगा समझ में।
बात करते हैं आगे को, कोई और स्ट्रक्चर देखते हैं। So positive degree as, so as के बीच में भी आप यूज़ करते हैं पॉजिटिव डिग्री का, और इसका यूज़ आप करते हैं नेगेटिव स्ट्रक्चर के लिए, ठीक है। एज एस का यूज़ आप करते थे पॉजिटिव स्ट्रक्चर के लिए और सो एज का आप यूज़ करेंगे नेगेटिव स्ट्रक्चर के लिए। Ram is not so smarter as Shyam, फिर से आपने सो एज स्ट्रक्चर का यूज़ किया है, पर जो आपने यूज़ किया है स्मार्टर वो है कंपैरेटिव में, जो कि है गलत। आपको यूज़ करना था पॉजिटिव, जो कि होता simply smart. Ram is not so smart as Shyam होता आपका सही। अब बात करते हैं कुछ और structures. One of, one of एक बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है किसी भी एग्ज़ाम का, हमेशा आने वाला। वन ऑफ, और अगर लगी है सुपरलेटिव डिग्री तो उसके बाद आता है plural countable noun. Ram is one of the smarter students of the class, अगर ये आपका लिखा हुआ है तो यहाँ पर देखिए स्मार्टर जो आपने यूज़ किया है वो है आपका कंपैरेटिव में, आपको यूज़ करना था वन ऑफ के बाद ये सुपरलेटिव डिग्री का, तो यहाँ पर आता Ram is one of the smartest, smartest होता आपका सही, यहाँ पर यह है आपका गलत। बात करें अगर नेक्स्ट रूल की, वन ऑफ फिर आएगा सुपरलेटिव डिग्री, if not फिर से आएगा सुपरलेटिव डिग्री। इसके पहले हमने एक और केस देखा था ऐसा ही इफ नॉट स्ट्रक्चर का। तो बात करें Ram is one of the smartest student of the class if not smarter, structure के हिसाब से ये देखिए स्मार्टर जो है वो है आपका गलत, स्मार्टर की जगह आपको यूज़ करना था स्मार्टेस्ट का। इस सेंटेंस के भी अगर मीनिंग की बात करें तो इस सेंटेंस का मीनिंग है राम भले ही सबसे स्मार्ट ना हो पर इस क्लास का तो सबसे स्मार्ट स्टूडेंट है। ये है इस सेंटेंस का मीनिंग, और आपको मीनिंग से होगा क्लियर ये स्ट्रक्चर। आई होप आपको आ गया होगा समझ। बात करते हैं कुछ और स्ट्रक्चर्स की। वन ऑफ है, फिर आता है सुपरलेटिव डिग्री, फिर है प्लूरल काउंटेबल नाउन, दैट और हु। दैट और हु मैंने आपको बताया था ये होते हैं हमारे रिलेटिव प्रोनाउन, ये है हमारे रिलेटिव प्रोनाउन, और उनके बाद आपको लगाना होता है प्लूरल वर्ब। तो बात करते हैं he is one of the best students who is getting scholarship. ये जो स्ट्रक्चर है बहुत आता है SSC एग्जाम्स में, तो ये बहुत पेटेंट क्वेश्चन है। He is one of the best students. अब हु, हु है आपका रिलेटिव प्रोनाउन, जो कि, और रिलेटिव प्रोनाउन के साथ आपका केस होता है कि वो जस्ट आप पहले आने वाले नाउन या प्रोनाउन को करते हैं रिप्रेजेंट। तो अब जो वर्ब आएगी वो आएगी अकॉर्डिंग टू स्टूडेंट्स के। स्टूडेंट्स आपका प्लूरल, तो ये जो वर्ब आप यूज़ कर रहे हैं वो है सिंगुलर, जो कि है गलत। आपको जो वर्ब यूज़ करनी थी वो करनी थी आर, क्योंकि अब जो रोल प्ले कर रहा है सब्जेक्ट वो अब स्टूडेंट्स सब्जेक्ट है, वो अब अपना रोल प्ले कर रहा है, तो उसके हिसाब से यूज़ होनी थी वर्ब प्लूरल। बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है, एसएससी का पेटेंट स्ट्रक्चर है, ज़रूर देख लीजिएगा इसको। बात करते हैं नेक्स्ट रूल की। Any other, all other, most other, अगर ये सब आपका लगा हुआ है कंपैरेटिव स्ट्रक्चर में तो ये बनाता है आपका सुपरलेटिव सेंस देता है। ठीक है, अगर आप इन शब्दों का यूज़ कंपैरेटिव स्ट्रक्चर में करें तो वो आपकी सुपरलेटिव सेंस देंगे। जैसे कि अब बात करें एग्जाम्पल की, Ram is taller than any other boy. अब देखिए बाकी सभी बॉय से कंपेयर किया है राम को, तो आप जब भी कभी बाकी सभी से कंपेयर करते हैं तो वो आपको सुपरलेटिव सेंस देता है, तो ये सेंटेंस है आपका बिल्कुल सही। Mohan is smarter than most other students, ये भी आपका बिल्कुल सही, और ये आपको दे रहा है एक सुपरलेटिव का सेंस, क्योंकि आप कंपेयर कर रहे हैं मोहन को बाकी सभी स्टूडेंट्स से। अब बात करते हैं नेक्स्ट रूल की। नेक्स्ट रूल है आपका, अगर फॉर्मर, लेटर, ये सभी अपने पहले दा का यूज़ करते हैं। देखिए ई आर लगा हुआ है तो आप ये मत समझिएगा कि ये है आपका कंपैरेटिव। फॉर्मर और लेटर बताता है पहले और बाद में, ठीक है। ई आर से आप कंफ्यूज मत होइएगा कि ये हैं आपके कंपैरेटिव फॉर्म, तो आप दा नहीं यूज़ कर सकते। बात करते हैं एग्जाम्पल की, the former president has died, ये आपका बिल्कुल सही। फॉर्मर का मतलब होता है पहले। अब बात करते हैं हम हमारे नेक्स्ट रूल की। Some adjectives are itself superlative. कुछ ऐसे एडजेक्टिव होते हैं जो अपने ही आप में होते हैं सुपरलेटिव, और उनका यूज़ आप पॉजिटिव या कंपैरेटिव सेंस में नहीं कर सकते। और अगर ये यूज़ हो रहे हैं एज अ सुपरलेटिव तो आप उनके साथ मोर, मोस्ट, then और द का यूज़ भी नहीं करते। ये हैं आपके unique, prime, chief, supreme, dead, round, impossible, ये हैं आपके वो adjectives. If they are use just before noun then the can be used. अगर आप उनका यूज़ जस्ट नाउन के पहले करें तब आप लगा सकते हैं द। देख लेते हैं इससे जुड़े हुए examples. This is the most unique opportunity for me.
देखिए यूनिक आपका इटसेल्फ सुपरलेटिव सेंस दे रहा है, ठीक है, तो उसके पास पहले आपको मोस्ट लगाने की ज़रूरत नहीं है, तो मोस्ट का यूज़ जो है वो है आपका सुपरफ्लुअस, तो यहाँ पर ये सेंटेंस है आपका गलत। This is the unique opportunity for me होता आपका बिल्कुल सही, मोस्ट को आपको करना है रिमूव। और एक और फिर से बात कर सकते हैं नेक्स्ट रूल की, it is most impossible for Pakistan to win. Impossible फिर से आपका एज अ वर्क कर रहा है सुपरलेटिव का, उसके पहले आपको मोस्ट लगाने की ज़रूरत नहीं है, तो ये सेंटेंस भी आपका है गलत। इसका सही सेंटेंस होता है it is impossible for Pakistan to win, ये है आपका सही। So this is all from this video. I hope आपको ये वीडियो भी अच्छा लगा होगा। आज के इस वीडियो में कुछ रूल्स जो थे वो काफ़ी हार्ड थे, तो आपको ये वीडियो को दोबारा देखना होगा, अच्छे से रूल्स को समझना होगा। जुड़े रहिए Scholar Elite के साथ ताकि ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो समय पर मिलते रहें। Thank you.